हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप? आज हम साइंस का थर्टीन चैप्टर जिसका नाम है carbon an important an important element, इसके हम क्वेश्चन करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। एंड इस वीडियो से पहले हमने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखो तो देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे 9th Std के क्वेश्चन इसके मिल जाएंगे। ठीक है, चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे देखो आपको एक्सरसाइज में क्या दिया हुआ है। यहाँ पे देखो आपको एक्सरसाइज में पहले क्या है, select the proper option and complete the statements. तो इसमें देखो यहाँ से आपको सिलेक्ट करके ये जो भी आपको ब्लैंक दिया इसमें लिखना है। पहला क्या है, देखो इसमें ए क्या है, a carbon atoms form dash bond with other atoms in this bond the two atoms dash electrons. तो देखो ये दोनों ब्लैंक में आपको क्या लिखना है, आपको पहले में लिखना है कोवेलेंट, सेकंड में आपको लिखना है शेयर। बी क्या है देखो, all the carbon bonds in a saturated hydrocarbon dash electrons. तो इसका आंसर आपका क्या रहेगा, सिंगल। सी आपका देखो at least one, one carbon bond in an unsaturated hydrocarbon is dash. तो आपका इसका आंसर क्या रहेगा, मल्टीपल बॉन्ड। ठीक है, फोर्थ क्या देखो आपको डी क्या है, dash is essential element in all the organic compounds. आपका आंसर क्या रहेगा, आपका रहेगा कार्बन। Then आपका फिफ्थ क्या है देखो E, the element hydro hydrogen is present in dash organic compound. चलो अभी आगे देखते हैं, आगे क्या दिया हुआ है। यहाँ पे देखो आपको सेकंड में क्या है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। इसमें ए क्या है आपका, why are carbon and its compounds used as fuels. इसमें देखो आपको ये आंसर लिखना है। बी आपको in which compound forms does carbon occur, इसका देखो ये आंसर रहेगा। Then आपका सी है write the uses of diamond, इसमें देखो आपको ये इसके यूजेस लिखने हैं। Then आपको देखो थर्ड है एक्सप्लेन द डिफरेंस, इसमें ए है डायमंड एंड ग्रेफाइट, इसमें देखो आपको ये आंसर लिखना है। बी आपका crystalline and non crystalline forms of carbon, तो इसका देखो ये आंसर रहेगा। फोर्थ है आपको राइट साइंटिफिक रीजंस, इसमें एक है देखो graphite is a conductor of electricity, तो इसका देखो ये आंसर रहेगा। बी आपको है graphite is not used in ornaments, तो इसमें आपको ये लिखना है। सी आपका है lime water turns milky when CO two is pass through it, इसमें देखो आपको ये आंसर लिखना है। डी है आपका biogas is an eco friendly fuel, तो इसमें देखो ये आंसर रहेगा। चलो अभी आगे देखते हैं, आगे आपको क्या दिया है। आगे देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या दिया आपको फिफ्थ में एक्सप्लेन द फॉलोइंग, इसमें ए क्या है diamond graphite and fullerenes are crystalline forms of carbon, तो देखो इसका ये आंसर रहेगा।
आगे देखो बी में methane is called marsh gas, इसमें देखो आपको आंसर लिखना है। सी आपको petrol diesel coal are fossil fuel, तो इसका देखो ये आंसर रहेगा। डी आपका uses of various allotropes of carbon, तो इसका देखो ये कंप्लीट आंसर है। ई है आपका uses of CO2 in fire extinguisher, इसका ये आंसर है। ठीक है, आगे देखते हैं एफ में क्या है, practical uses of CO2, तो इसका देखो ये कंप्लीट आंसर है। सिक्स है आपको write two physical properties each, पहला है आपको डायमंड, बी है आपको चारकोल, देन सी है आपको फुलेरिन। तो देखो ये तीनों का देखो ये रहेगा आंसर। देखो फिर आपको सेवेंथ में क्या है, सेवेंथ में आपको complete the following chemical reactions. देखो फर्स्ट सेकंड थर्ड आपको तीन दिया हुआ है, तीनों के देखो आंसर ये रहेंगे। ओके, अभी देखते हैं एट्थ में आपको क्या दिया हुआ है। एट्थ में आपको दिया हुआ है write answer to the following in detail. एक है what are the difference different types of coal, what are their uses, तो इसका देखो ये आंसर रहेगा। बी आपको how will you prove experimentally that graphite is good conductor of electricity, तो इसमें देखो आपको ये लिखना है। सी आपको देखो explain the properties of carbon, तो इसका देखो कंप्लीट आंसर ये रहेगा ये। डी आपका क्लासीफाई कार्बन, तो इसमें देखो आपको ये लिखना रहेगा। नाइन्थ है आपको how will you verify the properties of carbon dioxide, तो इसमें देखो आपको ये लिखना है। ठीक है, चलो अभी आगे देखते हैं आगे क्या है। सॉरी, यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो भी मिले। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.